आज हम सीखना कि की जो a दीजिस अफ कमपैक्स आधी आधे जाता है। तो कोम कहा एका हुआ? तो फिर्स्थ्पाइब इस मिना इस अपाइब का है। अब बता है क्य अज्ञेक्टिव को है? टॉल शाब हम्हें कहने कहना है कि मीना क्या है? निकिन अगर हमें यह कहना है कि Mina अपने ब्रदा से ज़्यादा तो इसमें आयेगा यह क्मपारिसान हो रहा है तो मिन्स तू नंबर मारी है यह सेकंड नंबर पी बीजर को ही मीना इस तो टॉल की सेकंड क्या है अट है तो मीना इस तॉलर देन थर्ड जब भी तू में कंपारिशन होगा तब तू नमबर भाली यानिकि इसके साथ देन लगेगे आफ्टर यूसिंग देगरी ऑफ सट्रेंट वी विल्यूस देन मीना इस तॉलर देन थर्ड अब शेकंड संचान्स देखिए अब अब यह कहना है कि सन अर्थ से जारा देगर तो उसको कैसे कहेंगे अब किसमें कंपारिशन है तू में तो कौन से टिगरी आएगे तू नमबर वाली सेकिन वाली तो बीग करते आजाएगा बीगर शुबर इस के बाद धन च्यूर लगेगा तो ऐसे बीगर न वाले एट इस शुमें दो है तो हमारे सींपल शंक्राग्स है इंटैलिजेंट क्या है अच्छांब है वह एखिल्जेंट नेकिन हमें यह बताने है कि वो पूरी क्लास में सबसे जला इंटैलिजेंट है अब किसमें कंपैरिशन हो सबसे इंटेरियंट तो इसके लिए हम क्या करेंगे थर्ट डिगरी ओपैरिशन उसके इसम्हें क्या आएगा थर्ट डिगरी तो मोस्ट इंट इंटालिजेंट के फर्ड डीघरी कांचे होती है अगर हमें सिंपल बताना तो फर्स्ट डीघरी का यूशर का तो सेकन डीघरी और सबसे चारए कि सबसे ज़ादा अच्छा है सब्से जान आप बहिए बीग है, तो थर्ड इगी ओप और स्टुडेंट्स जैसे मैं आपको बताया था, तो सेकंड डिगी माप क्या करते हैं सेकंड डिगी के बाद दैन का यूज करते हैं तो फर्ड इगी जब यूज करते हैं, तो उससे पहले के आप दा यूज करते हैं मोस्त इगेशं में दा जबूर लगेगा, दा मोस्त इगेशं इससे ठेट इगी तो देट सुडेंट्स